आज हम बनाएँगे fish curry और ये बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे और बहुत ही कम मसाले में। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि मछली के पीसेस को हल्दी और नमक लगा के उसे हम एक से दो मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर उसके बाद उसे हम अच्छे से धो लेंगे। और अच्छे से धोने के बाद फिर मछली में हमें क्या करना है कि हल्दी और नमक डाल के हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। पूरे पीसेज में अच्छे से हल्दी और नमक लगा लेंगे और उसके बाद फिर हमें क्या करना है कि कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएँगे और उसमें हम डालेंगे तेल और तेल जब तक अच्छे से गर्म नहीं होगा आप उसमें मछली के पीसेस मत डालिए, वरना ये टूट सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके मछली के पीसेस डाल देंगे और फिर इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब मछली एक तरफ अच्छे से फ्राई हो जाएगी तब इसे हम पलटेंगे, वरना अगर मछली अच्छे से फ्राई नहीं हुई है, इसे आप पलटना चाहें तो ये टूट सकती है। तो देखिए ये एक तरफ अच्छे से फ्राई हो चुकी है और दूसरे तरफ भी हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। और जब ये फ्राई हो जाएँगे तो इसे हम निकाल लेंगे और फिर जो मछली बची हुई है इसके पीसेस भी हम इसी तरह से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और सारे मछली अच्छे से फ्राई होने के बाद इसका हम मसाला तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो तेल बचे हुए हैं इसमें हम डाल देंगे तीन टेबल स्पून प्याज पिसा हुआ यानी कि अनियन पेस्ट, और फिर इसमें हम भर के डालेंगे वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट और हल्दी का पाउडर। और इसमें अब हम डाल देते हैं नमक और लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर हम वन टेबल स्पून डालेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे पानी और पानी डालने के बाद मसाले को बहुत अच्छे से भून लेंगे। देखिए यहाँ पर हम मसाला अच्छे से भूनेंगे और जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें हम फ्राई किए हुए मछली के पीसेस डाल देंगे और साथ में हम दो मीडियम साइज़ के जो टमाटर है उसे भी पतले पतले पीसेस में काट के डाल देंगे और दोनों को साथ में हम थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए मछली और टमाटर साथ में अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हमें पानी डाल देना है और पानी हम इतना डालेंगे कि मछली अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर इसे हम हाई फ्लेम में पकाएँगे और जब ये अच्छे से उबल जाएगा तो इसका फ्लेम हम लो कर देंगे। देखिए इतना पानी काफ़ी है मछली को पकने में, पकने के लिए।
देखिए यहाँ बहुत अच्छे से मछली उबल रही है। तो अब हमें क्या करना है, एक से दो मिनट एकदम फ्लेम लो कर देना है गैस का और एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। देखिए यहाँ पर मछली बन के रेडी है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो आप देख सकते हैं ये मछली बन के रेडी हो चुकी है और इस तरह से बनाएँगे तो बहुत ही कम मसाले में बहुत ही मज़ेदार मछली बन के रेडी हो जाती है। एक बार आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाया कीजिए।